Hello everyone, welcome back friends. कैसे हैं आप सब? होप सो आप सब अच्छे होंगे, ठीक ठाक होंगे। फ्रेंड्स, अब आज है ट्यूसडे और अभी बज रहे हैं रात के साढ़े दस और मैं कपड़े लेके बैठी हुई हूँ। ये मंडे के धुले हुए कपड़े हैं जिन्हें तय बनाना बाकी रह गया था, तो मैंने सोचा लाओ तय बना के रख दूँ। हर अल्टरनेट डेट पे, डे पे मैं वॉशिंग मशीन लगाती हूँ, तो कल दिन है बुधवार, तो मुझे वॉशिंग मशीन लगानी पड़ेगी और बहुत सारे कपड़े हो जाएंगे। तो मैंने सोचा लाओ सोने से पहले ये कपड़े फटाफट तय बना के रख देती हूँ। और फिर सो, सोचा कि लाओ छोटा सा एक वीडियो भी शूट कर लूँ। तो मैंने बस कैमरा लगाया, कपड़े लेके बैठ गई। आज फ्रेंड्स मुझे जाना पड़ा कानपुर, तो सुबह साढ़े तीन बजे मैं उठी थी। पूरा लंच बच्चों का प्रिपेयर किया, टिफ़िन बनाया और दोपहर के खाने का पूरा तैयारी करके मैंने रखी। और हस्बैंड ने कहा मैं खाना बना लूँगा। खाने में बनना क्या था, तहरी बननी थी, तो उन्होंने फटाफट बोले तैयारी कर दो, गरम गरम मैं मतलब कुकर चढ़ा दूँगा, छौंक लूँगा। सो मैं इतनी तैयारी करके कानपुर के लिए निकल गई थी। पाँच बजे की ट्रेन थी मेरी, तो पाँच बजे मैं ट्रेन पे बैठ गई थी। वहाँ मैं पहुँची हूँ दस बजे के आसपास। फिर जो काम से गई थी वो काम निपटाया। फिर उस काम को निपटाने के बाद फिर मैं अपनी फ्रेंड के यहाँ गई। बहुत समय बाद उससे मुलाकात हुई, बहुत अच्छा लगा। लगभग साढ़े तीन साल बाद मैं उससे मिल रही थी, क्योंकि लॉकडाउन हो गया था, तो लॉकडाउन की वजह से तो कहीं आना जाना पॉसिबल नहीं हुआ। तो आज काम से गई थी कानपुर, तो सोचा उससे मिलकर ज़रूर आऊँगी। फिर थोड़ी देर उसके घर पे बैठे, बातें बातें करी हम लोगों ने। फिर हम लोग मार्केट के लिए निकल गए। जब हम लोग कॉलेज में पढ़ते थे फ्रेंड्स, तो एक बहुत पुराना मंदिर था वहाँ पर, था क्या अब भी है, बहुत पुराना, बहुत अच्छा माना हुआ मंदिर है वो। तो हम मन किया कि वहाँ चलो दर्शन करते हैं। फिर हम लोग वहाँ दर्शन करने गए। थोड़ी देर वहाँ बैठे, मन को बहुत सुकून मिला, बहुत अच्छा लगा। ऐसा लगा कि पुराने दिन वापस आ गए। बहुत एंजॉय किया। वो शिवाले की मार्केट में पड़ता है और शिवाला एक लेडीज़ की मार्केट है पूरी। फिर वहाँ से हम लोग एक डोस, डोसा खाने चले गए, जो बहुत फेमस डोसा वाला, फेमस क्या बहुत छोटा और फेमस डोसा वाला है। जब हम लोग कॉलेज में पढ़ते थे तो कॉलेज से आते हुए वहाँ डोसा खाने ज़रूर जाते थे। डोसा और गोलगप्पे वहाँ ज़रूर खाते थे। तो इसी तरीके से पूरा दिन निकल गया। थकान तो हो गई, लेकिन बहुत एंजॉय किया, बहुत अच्छा लगा। पुरानी यादें ताज़ा हो गई।
सो, काम तो निपट गया। फिर वहीं से हम लोग जेड स्क्वायर चले गए। जेड स्क्वायर में थोड़ा जेड स्क्वायर वहाँ का बहुत फ़ेमस है, फ़ेमस मॉल है। वहाँ बहुत लोग फ़ोटो क्लिक कराने आते हैं, वहाँ का डेकोरेशन बहुत अच्छा है। चलिए देखते हैं उसकी कुछ क्लिप्स। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और यहाँ का डेकोरेशन देखिए कितना अच्छा है। बहुत से लोग यहाँ आते हैं सिर्फ डेकोरेशन देखने और अपनी फ़ोटो क्लिक कराने। ये एक बहुत ही अच्छा यहाँ का मॉल है। और हम लोगों ने यहाँ पे बहुत सारी मस्ती करी, खूब इंजॉय किया, खूब सारी फ़ोटो क्लिक कराई, बहुत अच्छा लगा। अच्छी खासी भीड़ भी रहती है, काफ़ी रश रहता है यहाँ पर। ये देखिए कैसे लोग फ़ोटो क्लिक करा रहे हैं। फिर हम लोग वहाँ से सुपर नाइन्टी नाइन गए, वहाँ थोड़ी बहुत शॉपिंग करी, मुझे कुछ ज़रूरी सामान लेना था तो मैंने कुछ शॉपिंग करी वहाँ पे। सुपर नाइन्टी नाइन का कलेक्शन देखिए, डेकोरेशन आइटम काफ़ी अच्छे थे। ये टी लाइट कैंडल्स हैं फ्रेंड्स, बहुत सुंदर लग रही थी। मैंने थोड़ी बहुत यहाँ से परचेजिंग करी, छोटी वाली टी लाइट कैंडल मैंने यहाँ से परचेज़ करी। और ये देखिए लैम्प का कलेक्शन भी काफ़ी अच्छा था। सो मैंने यहाँ थोड़ी बहुत तो शॉपिंग करी और वो सारी शॉपिंग मैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में दिखाऊंगी कि मैंने क्या-क्या परचेज़ किया वहाँ से। ये देखिए स्टील का भी कलेक्शन काफ़ी अच्छा था वहाँ पे और मग तो काफ़ी डिज़ाइनर थे, काफ़ी अच्छे लग रहे थे, बहुत सुंदर लग रहे थे। मैंने भी थोड़ी बहुत परचेजिंग करी है, कुछ डेकोरेशन आइटम लिया है, कुछ घर का आइटम लिया है। मैं वो सब आपको नेक्स्ट ब्लॉग में दिखाऊंगी। अभी बहुत रात हो रही है फ्रेंड्स। ओके, गुड नाइट। ये है मेरी friend. Good night, till then bye bye.